Hello and namaste everyone, welcome to the cool and quirky fam. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ everyday makeup look. So let's start. तो मैंने सबसे पहले अपना फेस वॉश कर लिया है। फेस वॉश करने के बाद मैंने रोज़ वाटर यूज़ किया है एज अ टोनर, और अब मैं यूज़ कर रही हूँ अपना मॉइस्चराइज़र। तो मॉइस्चराइज़र को मैंने पहले अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर लिया, उसके बाद मैं उसको अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। एंड मॉइस्चराइज़र को हमेशा अपवर्ड डायरेक्शन में लगाना चाहिए, कभी भी उसको नीचे की तरफ ऐसे ड्रैग नहीं करना चाहिए। And yes, don't forget your neck. तो मेरे फेस पे ऐसे कहीं कहीं थोड़े बहुत पिंपल्स के मार्क्स हैं, बट it's okay. तो मैं कोई भी कंसीलर यूज़ नहीं कर रही हूँ, मैं डायरेक्ट अपना सनस्क्रीन यूज़ कर रही हूँ। एंड येस, सनस्क्रीन लगाते टाइम नो कंजूसी। तो मैं वीडियो में दिखाना भूल गई, बट फेस के अलावा आपको सनस्क्रीन अपने ईयर्स पे एंड अपने नेक पे भी अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि वो भी ज़रूरी है। एंड येस, जो भी आप प्रोडक्ट अपने फेस पे यूज़ करते हैं लाइक मॉइस्चराइज़र, सनस्क्रीन और टोनर, तो एक प्रोडक्ट को यूज़ करने के बाद जब आप दूसरा प्रोडक्ट यूज़ करते हैं तो उसमें कम से कम 40 to 50 seconds का गैप होना चाहिए। ओके, तो आप सोच रहे होंगे primer, foundation and other makeup products कहाँ हैं। तो हम सबको पता है कि foundation अगर हम डेली अपने स्किन पे यूज़ करते हैं तो वो हमारे स्किन के लिए हेल्दी नहीं है, इसलिए मैंने ये everyday makeup look without foundation किया है। और अब मैं अप्लाई कर रही हूँ अपना काजल। तो काजल को लोअर वाटर लाइन पे अप्लाई करने के अलावा हमें अपर वाटर लाइन पे भी अप्लाई करना चाहिए, इससे एक अच्छा लुक आता है। तो आईब्रोज़ को मैं हमेशा मिडल सेक्शन से फिल करना स्टार्ट करती हूँ एंड धीरे धीरे हल्के हाथों से मैं उसको आगे भी फिल करती हूँ। एंड आईब्रोज़ फिल करने के लिए मैं हमेशा डार्क ब्राउन शेड यूज़ करती हूँ। तो कभी भी हमें ऐसे ब्लैक कलर या जो शेड आपके स्किन पे सूट नहीं कर रहा है वो यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि उससे क्या है हमें नेचुरल लुक नहीं मिलता है। तो आप हमेशा वही शेड यूज़ करो जिससे आपको नेचुरल लुक मिले। And you can see the difference कि आईब्रोज़ फिल करने के बाद ऐसे लुक ही चेंज हो जाता है। लिप टिंट के लिए मेरा एक सिंपल सा हैक है। मैं सबसे पहले अपने लिप्स पे लिप बाम लगा रही हूँ। इसके बाद मैंने ये रेड कलर की मैट लिपस्टिक ली है, इसको थोड़ा थोड़ा डॉट करके मैं अपने लिप्स पे लगा लूँगी एंड इसको मैं फिर अच्छे से स्प्रेड कर दूँगी अपने लिप्स पे। इससे क्या होता है, एक नेचुरल सा न्यूट्रल सा लुक मिल जाता है एंड शेड भी काफ़ी अच्छा आता है। तो आप ये अलग अलग शेड के साथ ट्राई कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा लुक आता है। तो मेरा फेस टी जोन एरिया में थोड़ा सा ऑयली है, उसके लिए मैं ये लूज़ पाउडर यूज़ कर रही हूँ अपने फेस पे। इसके अलावा आप कॉम्पैक्ट पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, बट अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप इस स्टेप को स्किप करें, क्योंकि ये आपकी स्किन को और भी ज़्यादा ड्राई कर सकता है।
इसके बाद आप चाहें तो ये लुक भी कैरी कर सकते हैं, बट आपको ब्लश भी यूज़ करना है। तो उसके लिए मैंने फिर से सिंपली एक हैक फॉलो की है। मैंने जो रेड लिपस्टिक अपने लिप्स पे लगाई थी वही लिपस्टिक एंड थोड़ा सा लिप बाम उसको मिक्स कर लिया है एंड उसको अपने चीक्स पे, नोज़ पे एंड थोड़ा सा चिन पे लगा रही हूँ। एंड उसके बाद मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। तो हमें कोई एक्स्ट्रा ऐसे ब्लश की भी ज़रूरत नहीं है, आप ये हैक फॉलो करके ब्लश लगा सकते हैं। This is my final look. So if you like my video, please do subscribe my channel, and if you are already a subscriber, so thank you so much for subscribing my channel and supporting me. I'll come with a new video very very soon. Till then, bye bye, take care and keep smiling.